टीम इंडिया के क्रिकेटर Hanuma vihari को आंध्र प्रदेश टीम की रणजी में कप्तानी गंवानी पड़ी। ये बात थी रणजी में आंध्र प्रदेश के दूसरे मैच से पहले, जहां आंध्र प्रदेश के टीम के कप्तान को बदल दिया गया और दूसरे मैच से ठीक पहले विहारी कप्तानी से हट गए थे। अब रणजी ट्रॉफी के क्वार्टर फाइनल में आंध्र की टीम हार कर बाहर हो गई है और अब Hanuma vihari ने चौंकाने वाले खुलासे भी किए हैं। Hanuma vihari ने कहा कि उन्हें टीम के सत्रहवें खिलाड़ी को डांट लगाने की सजा मिली है। रणजी ट्रॉफी में Hanuma vihari आंध्र प्रदेश की कमान संभाल रहे थे। Hanuma vihari ने सोशल मीडिया पोस्ट के जरिए दर्द बयां किया है। हालांकि जिस खिलाड़ी का Hanuma vihari ने जिक्र किया है, उन्होंने इस बात से इनकार किया है कि उनके चलते विहारी की कप्तानी चली गई। Hanuma vihari ने कहा, हमने अच्छी लड़ाई लड़ी, लेकिन एक बार फिर से आंध्र प्रदेश की टीम क्वार्टर फाइनल में हार गई। बंगाल के खिलाफ पहले मैच में मैं टीम का कप्तान था, लेकिन उस मैच के दौरान मैंने टीम के सत्रहवें खिलाड़ी पर डांट लगाई। उस खिलाड़ी ने अपने पिता को शिकायत की। उस खिलाड़ी के पिता जो कि राजनेता हैं, उनकी वजह से बोर्ड ने मेरा इस्तीफा मांगा। Hanuma vihari ने आगे कहा, मेरा उस खिलाड़ी के खिलाफ पर्सनल कुछ नहीं था, मेरी प्राथमिकता टीम रही है, लेकिन बोर्ड के लिए प्राथमिकता वो खिलाड़ी है। एक खिलाड़ी टीम से बड़ा हो गया है। सात साल से मैंने इस टीम के लिए सब कुछ किया है। इस दौरान भारत के लिए मैं सोलह टेस्ट खेलने में कामयाब रहा हूं। हमने पिछले साल की फाइनलिस्ट बंगाल के खिलाफ चार सौ दस रन का पीछा किया था, लेकिन मुझे बिना किसी गलती के कप्तानी से इस्तीफा देने के लिए कहा गया। पहले भी चीजें खराब हुई, पर बावजूद इन सब बातों के मैं टीम के साथ जुड़ा रहा। अभी तक मैंने कभी कुछ नहीं कहा था, लेकिन इससे ज्यादा मैं चुप नहीं रह सकता हूं। हम एक टीम के तौर पर अच्छा कर रहे हैं, लेकिन बोर्ड ऐसा होते हुए नहीं देखना चाहता है। इसके साथ ही हनुमा ने आगे कहा, मैंने फैसला किया है कि मैं आंध्रा के लिए कभी नहीं खेलूंगा, जहां मैंने अपना आत्मसम्मान खो दिया है। मुझे टीम से प्यार है, जिस तरह से हम हर सीजन में बढ़ रहे हैं मुझे वह पसंद है, लेकिन एसोसिएशन नहीं चाहती कि हम आगे बढ़ें। ये तो रही वो बात जो विहारी ने लिखी, लेकिन अब विहारी ने जिस खिलाड़ी का जिक्र अपनी पोस्ट में किया था, अब उस खिलाड़ी ने खुद सामने आते हुए कहा, मेरा नाम पृथ्वी राज है, मैं वो खिलाड़ी हूं जिसे आप सब लोग तलाश रहे हैं, लेकिन जो भी कहा जा रहा है वो बिल्कुल झूठ है। गेम मुझसे या किसी और से कहीं ज्यादा बड़ा है और रिस्पेक्ट भी सबसे जरूरी है। पर्सनल अटैक्स और वल्गर लैंग्वेज यानी अभद्र भाषा कहीं भी स्वीकार नहीं है। उस दिन क्या हुआ था ये बात टीम में हर कोई जानता है। आपको सिंपैथी लेने की बजाय गेम जीतने पर ध्यान देना चाहिए। फिर आखिर में उस खिलाड़ी ने लिखा, play this sympathy games however you want, यानी आप सिंपैथी गेम्स खेलिए जैसे भी आप चाहते हैं, और तीन हंसने वाले इमोजी। अब इतना सब होने के कुछ घंटे बाद Hanuma vihari ने फिर एक पोस्ट किया, जहां उन्होंने एक लेटर की तस्वीर साझा की जो इसी मुद्दे को लेकर लिखा गया है, जिसमें सभी टीममेट्स के साइन भी हैं। और ये लेटर ए सी ए यानी आंध्र cricket एसोसिएशन के सी ई ओ और प्रेसिडेंट को लिखा गया है, जिसमें मांग की गई कि कप्तानी की जिम्मेदारी Hanuma vihari को ही सौंपी जाए। जिसमें यह भी लिखा गया कि एक टीममेट ने Hanuma vihari के ऊपर अभद्र भाषा और उस खिलाड़ी के साथ गुस्से से पेश आने का आरोप लगाया है।
लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ था, ऐसा उस लेटर में लिखा गया है। और साथ ही ये भी लिखा गया कि ऐसी भाषा हमारे टीम एटमॉस्फेयर में आम है और ड्रेसिंग रूम में काफी लंबे समय से इस भाषा का इस्तेमाल होता आ रहा है और हम सभी टीममेट्स और सपोर्ट स्टाफ ने ये देखा है। लेकिन उस खिलाड़ी ने इसको पर्सनली ले लिया। साथ ही इसमें आगे लिखा गया कि हमें हनुमा से कोई शिकायत नहीं है और उन्होंने हमेशा हमारी बेहतरी के लिए ही सारे फैसले किए हैं। ये था पूरा मसला जो इस वक्त आंध्र cricket में चल रहा है। अब इस पर आपका क्या मानना है, इसके बारे में अपनी राय हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और ऐसे ही स्पोर्ट्स जुड़ी तमाम खबरों के लिए सब्सक्राइब करिएगा हमारे channel sports live A B P live को।